To teach you subject maths of class second. Today I will teach you part 3 of chapter second. In part 3 of chapter second, I will explain you expanded form and short form. आज मैं आपको क्या एक्सप्लेन करूंगी? Expanded form and short form क्या होते हैं। Okay, let's start. Our first topic is expanded form. E X P A N D E D expanded, F O R M form. Expanded form. Expand means क्या होता है? एक्सपेंड मीन्स होता है विस्तार, मतलब किसी भी चीज़ को फैला कर लिखना, तो हम उसको क्या बोलेंगे? एक्सपेंड। एक्सपेंड मतलब किसी भी चीज़ को फैला कर राइट करना, बड़ा बड़ा राइट करना, ठीक है। Writing the number as the addition of the place value of its digit means किसी भी नंबर के हर डिजिट की प्लेस वैल्यू को जब हम एडिशन फॉर्म में राइट कर देते हैं तो वो क्या बन जाता है? Expanded form. Okay, for example here number is given 502। कौन सा नंबर दिया है यहाँ पर हमें? 502। अब आप देखो 5 कौन सी प्लेस पे है? 100 प्लेस पे। 0 कौन सी प्लेस पे है? टेंस प्लेस पे। एंड 2 कौन सी प्लेस पे है? वंस प्लेस पे। तो आप देख रहे हो यहाँ पर ये नंबर बहुत छोटे में लिखा है 502, ओनली 3 डिजिट में। लेकिन जब हम इसको इसकी प्लेस वैल्यू, हर डिजिट की प्लेस वैल्यू राइट कर देंगे और इसको एडिशन फॉर्म में लिख देंगे, मतलब बड़ा करके लिख देंगे, तो ये क्या बन जाएगा हमारा? Expanded form. आपको प्लेस वैल्यू फाइंड करना तो आता है। 5 कौन सी प्लेस पे? 100 प्लेस पे, तो 5 की प्लेस वैल्यू क्या होगी? 500। 0 कौन सी प्लेस पे है? टेंस प्लेस पे। 0 कोई भी प्लेस पे क्यों ना हो, उसकी प्लेस वैल्यू हमेशा क्या होगी? 0। ठीक है, तो 0 की प्लेस वैल्यू क्या होगी? 0। एंड 2 कौन सी प्लेस पे? वंस प्लेस पे, तो 2 वन ज़ा 2, तो इसकी प्लेस वैल्यू क्या होगी? ओनली 2। तो जब हम सारे डिजिट की प्लेस वैल्यू फाइंड कर देंगे और इनके बीच में क्या लगा देंगे? प्लस, तो ये क्या बन जाएगा हमारा? Expanded form. 502 का एक्सपेंडेड फॉर्म क्या हो जाएगा? 500 प्लस 0 प्लस 2।
Okay, तो expanded form of 502 is 500 plus 0 plus 2। देखो आप, मैंने इस छोटे से नंबर को इतना बड़ा करके लिख दिया, ये अभी छोटा था, फिर मैंने इसको एक्सपेंड कर दिया, मीन्स फैलाकर इसको इतना बड़ा लिख दिया, ठीक है। तो ये क्या हो गया हमारा एक्सपेंडेड फॉर्म। ओके, समझ में आया आपको? Let us do some examples. Question 1 is write the expanded form. आपको क्या राइट करना है यहाँ पर? एक्सपेंडेड फॉर्म, ठीक है। ये छोटे छोटे नंबर्स लिखे हैं 369, 280, 506। तो आपको इसको क्या करना है, आपको इनकी प्लेस वैल्यू राइट करना है और उनके बीच में क्या लगा देना है, प्लस। तो ये क्या बन जाएगा, एक्सपेंडेड फॉर्म, ठीक है। Okay, first number is 369। पहला नंबर हमें क्या दिया है, 369। इसको हम क्या रीड करेंगे, 369। तो आपको प्लेस वैल्यू फाइंड करना तो आता ही है। 3 कौन सी प्लेस पे है, 100 प्लेस पे। 6 कौन सी प्लेस पे है, टेंस। और 9 कौन सी प्लेस पे है, वंस प्लेस पे। तो आप इनकी प्लेस के अकॉर्डिंग लिख सकते हो 300, क्योंकि 3 कौन सी प्लेस पे है, 100 प्लेस पे। 6 टेंस प्लेस पे है, मीन्स 6 0। और 9 कौन सी प्लेस पे है, 9 है वंस प्लेस पे, इसलिए यहाँ पे 9 का 9 रहेगा सिंगल। ओके, अगर आपको ऐसे भी नहीं आ रहा है तो आपको एक और वे में आप इसको राइट कर सकते हो। आपको कुछ भी नहीं करना, आपको फर्स्ट नंबर क्या है, 3, तो आपको 3 राइट करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, 6, तो आपने प्लस लगा के थोड़ा सा दूर आपको क्या राइट करना है, 6। और थर्ड नंबर क्या है, 9, तो आपने 9 राइट कर दिया, ठीक है। अब आप देखो 3 के पीछे, 3 के पीछे कितने डिजिट हैं, 3 के पीछे कितने डिजिट हैं, 2, 6 एंड 9। तो आप कितने ज़ीरो ऐड कर दोगे 3 के पीछे, 2 0। क्यों? क्योंकि 3 के पीछे कितने लोग हैं, 2 डिजिट्स हैं, ठीक है। तो इसलिए 3 के साथ 2 0 भी आ जाएगा। तो ये क्या बन गया, 300। ओके, अब आप देखो 6, 6 के पीछे कितने लोग हैं, 6 के पीछे तो ओनली 1 9 खड़ा है, है ना, तो 1 डिजिट है, इसलिए 6 के पीछे कितने ज़ीरो लगा देंगे हम, 1 0। ओके, समझ में आया आपको? 3 के पीछे कितने डिजिट हैं, 2 डिजिट, इसलिए हम यहाँ पे कितने ज़ीरो लगा देंगे, 2 0। और 6 के पीछे कितने डिजिट है, ओनली 1, केवल 9 है 6 के पीछे। 6 के पीछे कौन है, केवल ओनली 9, इसलिए हम यहाँ पे कितने ज़ीरो लगाएंगे, 1 0। अब आप देखो 9, 9 के पीछे कोई है क्या? 9 के पीछे तो कोई भी नहीं है। 9 कैसा है, अकेला, तो 9 का 9 लिखेंगे हम। आया समझ में? तो इसकी प्लेस वैल्यू क्या हो गई, 300 प्लस 60 प्लस 9।
और हम उनके बीच में क्या लगा देंगे? प्लस, तो क्या बन जाएगा हमारा expanded form. 300 plus 60 plus 9। बहुत इजी है, बस आपको फर्स्ट नंबर राइट, सबके सारे डिजिट की नंबर्स राइट करना है। 2 8 0, सबसे पहले आपने ये राइट किया, फिर आप देखोगे कि 2 के पीछे कितने डिजिट हैं, 2 डिजिट है, 8 और 0, इसलिए 2 के पीछे हम कितने 0 लगा देंगे, 2 0। अब आप देखोगे 8, 8 के पीछे कितने डिजिट है, ओनली 1, इसलिए 8 के पीछे हम कितने 0 लगाएंगे, 1 0। और उसके बाद क्या है, 0, 0 अकेला है, तो वैसे भी अगर 0 कोई से भी प्लेस पे आए उसकी प्लेस वैल्यू क्या होगी, ओनली 0। तो एक्सपेंडेड फॉर्म क्या हो गया 280 का, 200 plus 80 plus 0। Okay, next number is 506। अब हम इसको कैसे लिखेंगे, सेम, सबसे पहले 5 फिर 0 एंड 6 हमने राइट कर दिया, ठीक है। अब आप देखो 5 के पीछे कितने डिजिट हैं, 2 डिजिट, इसलिए यहाँ पे कितने 0 आ जाएंगे, 2 0। उसके बाद क्या है, 0, तो 0 की प्लेस वैल्यू तो हमेशा क्या होती है, 0। आप ऐसे भी कर सकते हैं, 0 के पीछे 1 डिजिट है तो आपने यहाँ पे 2 0 लगा दिया, तो भी कोई मतलब नहीं है, 0 का 0 ही रहेगा, ठीक है। अब क्या है, 6, तो 6 का 6, क्योंकि 6 अकेला है, 6 के पीछे कोई भी डिजिट नहीं है, इसलिए 6 की प्लेस वैल्यू क्या होगी, 6। ओके, तो 500 प्लस 0 प्लस 6, ये क्या हो गए, एक्सपेंडेड फॉर्म, ठीक है। हमें छोटा नंबर गिवन था, हमने इसको एक्सपेंड करके लिख दिया, मीन्स इसकी प्लेस वैल्यू को लिख दिया और इनके बीच में क्या लगा दिया, प्लस, तो ये क्या बन गया, एक्सपेंडेड फॉर्म। ओके स्टूडेंट्स, आपको समझ में आया? Okay, next topic is short form. अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक क्या था, short form. S H O R T short, F O R M form. Short मतलब होता है छोटा करना। अगर हमें कोई भी चीज़ बड़ी दी है उसको हम जब छोटा करके लिख देते हैं ना, तो वो क्या हो जाता है हमारा शॉर्ट फॉर्म, ठीक है। जैसे अभी हमने क्या किया था, हमें छोटा नंबर दिया था, हम उसको किस में लिख रहे थे, एक्सपेंडेड फॉर्म में, बड़ा करके लिख रहे थे। अब हमें बड़ा नंबर दिया जाएगा, उसको हम किस में लिखेंगे, छोटा करके लिख देंगे, ठीक है। When we add the expanded number we get short form. अभी हमने एक्सपेंडेड नंबर सीखा था, तो जब भी हम एक्सपेंडेड नंबर को ऐड कर देंगे तो वो क्या बन जाएगा, शॉर्ट फॉर्म। ओके, हम एग्जाम्पल से समझते हैं।
Example is 200 plus 40 plus 6. यहाँ पे एग्जाम्पल क्या दिया हमें? 200 प्लस 40 प्लस 6। तो आप बोलोगे मैम ये तो एक्सपेंडेड फॉर्म है, है ना? ये क्या है? एक्सपेंडेड फॉर्म। तो जब हम इसको छोटा करके लिख देंगे तो ये क्या बन जाएगा हमारा शॉर्ट फॉर्म। मीन्स हमें केवल क्या लिखना है, इनकी फर्स्ट, इनका आपको केवल 100 टेंस वंस लिख दोगे। अब आप देखोगे फर्स्ट नंबर क्या है, 200, तो 100 के प्लेस पे आप क्या लिख दोगे, 2। उसके बाद क्या लिखा है, 40 40 मीन्स 4 टेंस, तो टेंस के प्लेस पे आप क्या लिख दोगे, 4। और उसके बाद क्या लिखा है, ओनली 6। जब 6 अकेला होता है, हमें पता है कौन अकेला होता है, वंस, तो वंस प्लेस पे क्या आ जाएगा, 6। तो ये क्या बन गया हमारा शॉर्ट फॉर्म। ठीक है, एक्सपेंडेड फॉर्म को जब हमने एडिशन करके भी लिख सकते हैं हम इसको, और ऐसे भी राइट कर सकते हैं। तो ये क्या बन जाएगा हमारा शॉर्ट फॉर्म। एडिशन करके कैसे राइट कर सकते हैं हम, इस तरीके से हमने क्या लिख दिया, 200 प्लस 40 प्लस 6। अब आप देखो 0 प्लस 0 प्लस 6, किसी भी नंबर 6 में अगर हम 0 को प्लस करेंगे तो क्या आएगा, ओनली 6। ऐसे 0 में 4 प्लस करेंगे तो क्या आएगा, 4, एंड 2 का 2। ये क्या हो गया हमारा शॉर्ट फॉर्म। तो शॉर्ट फॉर्म क्या आ गया, 200 प्लस 40 प्लस 6 का 246। ओके, समझ में आया आपको? Now let us do some examples. Question 2 is write the short form. हमें क्या राइट करना है, शॉर्ट फॉर्म। मीन्स हमें दिया जाएगा एक्सपेंडेड फॉर्म और हम उसके क्या कर देंगे, इसको शॉर्ट फॉर्म में राइट कर देंगे। Here some examples are given. First example is 500 plus 40 plus 7. तो मैंने आपको एक टेक्निक बताई थी कैसे करोगे आप। पहले आप लिखोगे 100, फिर आप लिखोगे टेंस एंड फिर लिखोगे आप वंस। अब आप देखो फर्स्ट नंबर क्या लिखा है, 500, तो 100 के प्लेस पे 5। उसके बाद 40, 40 40 मीन्स 4 टेंस, तो टेंस के प्लेस पे 4। एंड उसके बाद क्या लिखा है, ओनली 7, तो वंस के प्लेस पे 7। तो ये क्या बन गया हमारा शॉर्ट फॉर्म। ठीक है, तो आपको इसको ऐसे ही राइट करना है, ऐसे आपको बॉक्स का यूज करना है। यहाँ पे आपको लिखना है 100 tens ones. First number is 500, तो 100 के प्लेस पे 5 प्लस 40 मीन्स टेंस के प्लेस पे फोर, 4 आएगा एंड प्लस 7 लिखा है इसलिए वंस के प्लेस पे क्या आएगा, 7। So short form is 547। Okay, Next number is six hundred plus fifty. तो फिर से हम बॉक्स का यूज़ करेंगे। यहाँ पे क्या लिखा है? सिक्स हंड्रेड मीन्स हंड्रेड की प्लेस पे क्या आ जाएगा? सिक्स प्लस फिफ्टी क्या लिखा है? Plus fifty. Five zero fifty means five tens, तो टेंस की प्लेस पे क्या आ जाएगा? फाइव। अब आप देखो यहाँ पे केवल हमें क्या लिखा है? Six hundred plus fifty, ones तो कुछ लिखा ही नहीं है, तो वंस की जगह पे हम क्या लिख देंगे? ज़ीरो। जब भी जिस प्लेस पे कुछ नहीं लिखा हो तो वहाँ पे हम क्या लिख देंगे? ज़ीरो। तो उसका शॉर्ट फॉर्म क्या हो जाएगा? Six hundred fifty. ओके, समझ में आया? Next example is eight hundred plus six. तो here again we will use table chart, ठीक है ना, इसको हम फिर से यूज़ करेंगे बॉक्स को। एट हंड्रेड, फर्स्ट नंबर क्या लिखा है? एट हंड्रेड, तो हंड्रेड की प्लेस पे एट। उसके बाद क्या लिखा है? सिक्स, ओनली सिक्स। ध्यान से आप देखना, केवल क्या लिखा है? सिक्स। जब कोई भी नंबर अकेला होता है तो वो कौन सी प्लेस पे आता है? वंस प्लेस पे, क्योंकि वन भी तो अकेला होता है, वन के साथ कोई ज़ीरो होता है क्या? नहीं, इसलिए सिक्स कौन सी प्लेस पे आएगा? वंस प्लेस पे। अब आप देखो यहाँ पे एट हंड्रेड प्लस सिक्स लिखा है, मीन्स टेंस पे तो कुछ लिखा ही नहीं है, लिखा है क्या? नहीं। तो जब कुछ भी नहीं लिखा होता तो हम वहाँ पे क्या लगा देते हैं? करेक्ट, क्या लगाएंगे हम? ज़ीरो। तो उसका शॉर्ट फॉर्म क्या हो जाएगा? एट हंड्रेड सिक्स। ओके, समझ में आया आपको? ओके, तो next number is seven hundred plus nine. Next क्या है हमारा? सेवन हंड्रेड प्लस नाइन। इसका शॉर्ट फॉर्म क्या होगा? सेवन हंड्रेड का सेवन, उसके बाद प्लस नाइन दिया है, ओनली नाइन, तो ये कौन से प्लेस पे आएगा? नाइन, वंस प्लेस पे। और टेंस प्लेस पे कुछ नहीं दिया तो हम क्या लगा देंगे? ज़ीरो। तो उसका शॉर्ट फॉर्म क्या हो जाएगा? Seven hundred nine. Okay, next example is nine hundred plus eighty plus six. इसमें तो तीनों चीज़ दी हैं, नाइन हंड्रेड का नाइन, एट्टी का एट और सिक्स का सिक्स लिख देंगे, तो क्या बन जाएगा हमारा शॉर्ट फॉर्म। ओके, समझ में आया आपको? अब आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको पहले हंड्रेड टेंस वंस राइट करना है और फिर उसकी प्लेस वैल्यू के अकॉर्डिंग आपको लिखना है। एट हंड्रेड दिया है तो हंड्रेड की प्लेस पे एट, ठीक है, और सिक्स दिया है तो ओनली सिक्स के प्लेस पे आए, वंस के प्लेस पे क्या आ जाएगा? सिक्स। आपको समझ में आया? Okay, next topic is predecessor and successor of three digit number.
मतलब अब हम क्या सीखेंगे? थ्री डिजिट नंबर्स के प्रीडिसेसर फाइंड करना और सक्सेसर। प्रीडिसेसर मीन्स मैंने आपको बताया था प्रीडिसेसर मीन्स क्या होता है? Before number. And successor means क्या होता है? आफ्टर नंबर। ठीक है, बिफोर मीन्स पहले वाला number and successor means after, मतलब बाद वाला नंबर आपको राइट करना है। ठीक है, तो बिफोर प्रीडिसेसर के लिए हम क्या यूज़ करेंगे? अप जाएंगे, हम ऊपर की तरफ जाएंगे। एंड सक्सेसर में हम कहाँ जाएंगे? डाउन, नीचे की तरफ। ठीक है, इस टेबल का यूज़ करेंगे हम, इस टेबल के अकॉर्डिंग हम प्रीडिसेसर एंड सक्सेसर फाइंड करेंगे। Okay, first number is 730, 730। इसका हमें क्या फाइंड करना है? प्रीडिसेसर। तो आप हमेशा ध्यान रखना लास्ट में क्या दिया है? ज़ीरो। जब भी आपको वन ज़ीरो दिया है, लास्ट में वंस प्लेस पे क्या दिया है? वन ज़ीरो दिया है, तो आपको उसके पहले वाले नंबर का भी आपको क्या निकालना है? बिफोर नंबर। ठीक है, तो सेवन का तो सेवन ही रहेगा, थ्री का क्या हो जाएगा? थ्री का बिफोर नंबर मीन्स थ्री के ऊपर, थ्री के ऊपर क्या लिखा है? टू, तो आप टू लिख दोगे। अब ज़ीरो, ज़ीरो के ऊपर कुछ भी नहीं है तो ये नंबर फिर से रिपीट होंगे। ज़ीरो के ऊपर क्या आ जाएगा? नाइन, तो यहाँ पे आप क्या लिख दोगे? नाइन। प्रीडिसेसर क्या बन जाएगा? Seven hundred twenty nine. आप ऐसे भी देख सकते हो थर्टी के पहले क्या आता है? ट्वेंटी नाइन, तो प्रीडिसेसर क्या हो जाएगा? Seven hundred twenty nine. Okay, ऐसे हम क्या फाइंड करेंगे? सक्सेसर। तो सेवन का तो सेवन ही रहेगा, थ्री का थ्री, और ज़ीरो के ऊपर क्या आता है? वन, तो क्या हो जाएगा? थर्टी वन। थर्टी के बाद क्या आता है? थर्टी वन, तो इसका सक्सेसर क्या हो जाएगा? Seven hundred thirty one. तो predecessor is seven hundred twenty nine and successor seven hundred thirty one. Okay, next number is two hundred eight. तो आप बताओ एट के पहले क्या आता है? सेवन, तो प्रीडिसेसर क्या हो जाएगा? टू हंड्रेड सेवन। ठीक है, और एट के बाद क्या आता है नीचे? नाइन, तो सक्सेसर क्या हो जाएगा? Two hundred nine. Okay, अब नेक्स्ट नंबर क्या दिया हमें? नाइन हंड्रेड। इसका कैसे फाइंड करेंगे हम? तो आप देखो यहाँ पे कितने ज़ीरो हैं? टू ज़ीरो। तो जब भी टू ज़ीरो दिए हैं ना, तो आपको इसके पहले का नंबर का भी आपको क्या निकालना है? बिफोर नंबर। ठीक है, अगर वन ज़ीरो दिया है आपको तो बस ये ध्यान रखना है ज़ीरो के पहले का भी आपको क्या निकालना है? प्रीडिसेसर, मतलब बिफोर नंबर आपको फाइंड करना है। तो यहाँ पर ज़ीरो, दो ज़ीरो दिए हैं, उसके बाद क्या दिया है? नाइन, तो आपको नाइन का भी क्या निकालना है? Before number.
तो ज़ीरो का बिफोर नंबर क्या होगा? नाइन। सेकंड वाले ज़ीरो का बिफोर नंबर भी क्या होगा? नाइन। और नाइन का बिफोर नंबर क्या होगा? एट। तो प्रीडिसेसर क्या हो जाएगा? एट हंड्रेड नाइन्टी नाइन। और इसका सक्सेसर क्या होगा? ज़ीरो के बाद क्या आता है? वन। तो सक्सेसर क्या हो जाएगा? Nine hundred one. Okay, next example is nine hundred eighty nine. तो आप मुझे बताओ एटी नाइन के पहले क्या आता है? एटी एट। तो प्रीडिसेसर क्या हो जाएगा? नाइन हंड्रेड एटी एट। और इसका सक्सेसर क्या होगा? Nine hundred ninety. Eighty nine के बाद क्या आता है? Nine zero ninety. Okay, next example is eight hundred eighty one. तो वन के पहले क्या आता है? ज़ीरो। तो आप क्या राइट करोगे? एट हंड्रेड एट एट और ज़ीरो। वन के पहले क्या आता है? ज़ीरो। तो आपने ज़ीरो लिख दिया। एट हंड्रेड एट्टी। और इसका सक्सेसर क्या हो जाएगा? Eight hundred eighty two. Okay, next number is six hundred ninety nine. तो नाइन के पहले क्या आता है? एट। आप ऐसे भी पहचान सकते हो कि नाइन्टी नाइन के पहले क्या आता है? नाइन्टी एट। तो प्रीडिसेसर क्या हो जाएगा? सिक्स हंड्रेड नाइन्टी एट। और सक्सेसर क्या होगा? तो आप देखो नाइन के बाद क्या आता है? टेन आता है ना, मीन्स ज़ीरो आता है। तो आप यहाँ पे क्या राइट कर दोगे नाइन के बाद? ज़ीरो। ठीक है, फिर नाइन के बाद क्या आएगा? ज़ीरो। मतलब आपको यहाँ पे तीनों के आफ्टर नंबर लिखना है। और सिक्स का क्या हो जाएगा? सेवन। ठीक है, तो हमारा सक्सेसर क्या हो जाएगा? सेवन हंड्रेड। ओके, समझ में आया आपको? Predecessor means before number and successor means after number. तो जब भी आपको प्रीडिसेसर बोले तो आपको पहले वाला नंबर राइट करना है, और आपको सक्सेसर बोले तो आपको बाद वाला नंबर राइट करना है। ठीक है, तो सेवन हंड्रेड थर्टी का प्रीडिसेसर क्या होगा? सेवन हंड्रेड ट्वेंटी नाइन। और सक्सेसर क्या होगा? सेवन हंड्रेड थर्टी वन। आया समझ में आपको? Okay okay students, we will meet in next video. तब तक के लिए good bye, take care and thank you for watching this.